नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे बायोटेक्नोलॉजी की। बायोटेक्नोलॉजी विज्ञान की वो शाखा है जिसका प्रयोग जीवन के हर क्षेत्र में दिनों दिन बढ़ता जा रहा है, चाहे वो मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी हो, इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी हो या agriculture biotechnology हो। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि agriculture biotechnology क्या होती है और इसका क्या उपयोग है। जो छात्र इस क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, कहाँ एडमिशन लेना चाहिए, एडमिशन प्रोसेस क्या होगा और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या होंगी। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखें और कोई डाउट हो तो कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी क्या होती है। बायोटेक्नोलॉजी दो शब्दों का कॉम्बिनेशन है, यानी बायोलॉजी प्लस टेक्नोलॉजी। यानी साइंस में टेक्नोलॉजी का उपयोग इस तरह किया जाए कि वो समाज के लिए हितकारी हो, तो उसे हम कहते हैं बायोटेक्नोलॉजी। agriculture में बायोटेक्नोलॉजी का बहुत उपयोग है, जैसे फ़सलों को बीमार बीमारियों से बचाने के लिए, फ़सलों में उपज बढ़ाने के लिए, उनकी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए इन बायोटेक्नोलॉजिस्ट का बड़ा रोल है। और इसीलिए कृषि संबंधित जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें बायोटेक्नोलॉजिस्ट की पोजीशन प्राय होती है। तो दोस्तों, अगर आप बायोटेक में अपना करियर बनाने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी में अपना करियर बनाने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। आपको साइंस का स्टूडेंट होना चाहिए, यानी ट्वेल्थ में आप पीसीबी या पीसीएम अगर पढ़े हुए हैं तो आप बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ पीसीबी या पीसीएम से किया है तो आप बीटेक agriculture biotechnology कर सकते हैं, उसके बाद मास्टर्स और पीएचडी कर सकते हैं। अगर आपको ट्वेल्थ में agriculture है तभी भी बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। इसके लिए या तो आप सीधे बीटेक कर सकते हैं, नहीं तो आप बीएससी agriculture या हॉर्टिकल्चर कर सकते हैं और मास्टर्स में एमएससी एजी प्लांट बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हैं और उसके बाद पीएचडी कर सकते हैं। इस तरह साइंस की किसी भी स्ट्रीम में पढ़े हुए स्टूडेंट के लिए बायोटेक्नोलॉजिस्ट बनना बहुत आसान है। दोस्तों, बायोटेक्नोलॉजिस्ट बनने के लिए आपको एक अच्छी जगह से डिग्री लेना भी आवश्यक है, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी बहुत ही एडवांस साइंस है, इसलिए इस विषय का गहन अध्ययन करना बहुत ज़रूरी है, तभी एक सफल बायोटेक्नोलॉजिस्ट आप बन सकते हैं। और गहन अध्ययन करने के लिए आप जिस जगह से बायोटेक्नोलॉजी की डिग्री लेकर आएँ वहाँ बहुत अच्छी लैब्स, बहुत अच्छे टीचर्स होना बड़ा आवश्यक है।
agriculture की अगर हम बात करें तो कुछ इंस्टीट्यूट्स के नाम मैं बताना चाहूँगा, जहाँ अगर आप एडमिशन लेते हैं तो आप एक सफल बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। जैसे I A R A New Delhi, Indian agriculture institute, यहाँ बायोटेक्नोलॉजी की बहुत एडवांस लैब है और देश में नंबर वन की लैब मानी जाती है agriculture biotechnology में। इनके दो कैंपस हैं, एक I A R A New Delhi है और एक I A R A Raipur है। दोनों ही कैंपस इनके अच्छे हैं। इसके बाद में पंत नगर का नाम अगर आपने सुना हो, G B Pant university of agriculture and technology है, जो पंत नगर उत्तराखंड में स्थित है। वहाँ भी बायोटेक्नोलॉजी का बहुत अच्छा काम हो रहा है, आप वहाँ भी अपनी डिग्री ले सकते हो। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वाराणसी एक वेल नोन नेम है और वहाँ बायोटेक्नोलॉजी की बहुत अच्छी लैब है, वो भी आप चुन सकते हैं। अगर आप साउथ की तरफ जाना चाहें तो साउथ में बायोटेक्नोलॉजी का बहुत अच्छा काम हो रहा है। कुछ नाम मैं बताऊं, यू ए एस बेंगलोर यानी university of agriculture sciences, U A S Dharwad, दोनों ही यूनिवर्सिटीज़ कर्नाटका में है और बायोटेक्नोलॉजी में पायोनियर हैं। इसी तरह तमिलनाडु में है T N A U, Tamil Nadu agriculture university, जो कोयम्बटूर में स्थित है, वहाँ भी बायोटेक्नोलॉजी का बहुत बढ़िया काम हो रहा है, आप उसे भी चुन सकते हैं। इसके अलावा स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं बहुत सारी जहां आप बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हैं। एक्चुअली बायोटेक्नोलॉजी में post graduate courses ज़्यादातर agriculture universities में उपलब्ध हैं, undergraduate courses कुछ ही यूनिवर्सिटीज़ में उपलब्ध हैं। ये लिस्ट आप आई सी आर से देख सकते हैं। अगर आप बायोटेक्नोलॉजी बनना चाहते हैं तो अपना कैरियर दो तरह से बना सकते हैं, या तो सीधे बीटेक करके मास्टर्स कर लीजिए या बी एस सी ए जी करके भी आप मास्टर्स कर सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं कि अगर आपने बायोटेक्नोलॉजी में अपना कैरियर बनाने की चुन लिया है तो कौन-कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं। दोस्तों, बायोटेक्नोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां अगर आपने गहनता से अध्ययन किया, सब्जेक्ट की नॉलेज अगर आपको रही तो Jobs की अपार संभावना है। लेकिन आपको इसके लिए एक लंबा प्लान करना पड़ेगा, यानी आपको पीएचडी तक का प्रोग्राम बनाना चाहिए, तभी एक सफल बायोटेक्नोलॉजिस्ट आप बन सकते हैं। फिर भी अगर आप केवल बैचलर करके छोड़ देते हैं तो भी आपको कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं, पर्टिकुलरली एग्रो बेस्ड कंपनीज में। जितनी भी सीड कंपनीज हैं, फर्टिलाइजर इंसेक्टिसाइड कंपनीज हैं, उनमें एक आर एन डी विंग होती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग, उसमें प्लांट ब्रीडर्स और बायोटेक्नोलॉजिस्ट की ज़रूरत होती है। कुछ कंपनीज का नाम जैसे मॉनसेंटो है, इंटरनेशनल कंपनी है, यूएस बेस्ड है, बायर, महिको, धानुका, नुजुबुड़ी, नामधारी, कितनी कंपनीज हैं जहां पर रिसर्च होती है और रिसर्च को या तो ब्रीडर्स करते हैं या बायोटेक्नोलॉजिस्ट करते हैं।
अगर आपने मास्टर्स कर लिया है तो आप आईसीएआर में कृषि वैज्ञानिक बन सकते हैं। आईसीएआर हर साल कृषि वैज्ञानिकों की पोजीशन निकालता है विभिन्न सब्जेक्ट्स में, उसमें बायोटेक्नोलॉजी की भी निकलती हैं। तो आईसीआर के जितने भी इंस्टीट्यूट देश में, उन सब में काफ़ी में बायोटेक्नोलॉजी की ज़रूरत रहती है, तो आप कृषि वैज्ञानिक प्लांट बायोटेक्नोलॉजी बन सकते हैं। ए ग्रेड की पोस्ट है और बहुत अच्छी सैलरी है। इसके अलावा जो स्टेट agriculture universities हैं, उनमें भी असिस्टेंट प्रोफेसर प्लांट बायोटेक्नोलॉजी की पोजीशंस होती हैं, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी undergraduate का भी एक एसेंशियल कोर्स है और उसको पढ़ाने के लिए कृषि विश्वविद्यालय भी असिस्टेंट प्रोफेसर प्लांट बायोटेक्नोलॉजी लगाते हैं, तो वो अपॉर्चुनिटी भी आप देख सकते हैं। बायोटेक्नोलॉजी पढ़ने के बाद विदेशों में बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी बनती है। जितने भी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जो agriculture में रिसर्च करते हैं, उनको बायोटेक्नोलॉजिस्ट की आवश्यकता रहती ही रहती है, चाहे वो रिसर्च साइंटिस्ट हों चाहे हाई लेवल पर हों। कुछ इंस्टीट्यूट्स के नाम मैं बताना चाहूँगा, जैसे I A R I I R R IRRI, international rice research institute Manila Philippines में है, वहाँ खूब सारे बायोटेक्नोलॉजिस्ट लगे हुए हैं। इस तरह इक्रीसेट है हैदराबाद में, बीसा है जबलपुर समस्तीपुर आदि में, सिमिट जो वीट और बार्ले पर काम कर रहे हैं मैक्सिको में है, मेन ऑफिस इसका और कई सब ऑफिस हैं, वहाँ बायोटेक्नोलॉजी की खूब ज़रूरत रहती है। इस तरह सी एट है कोलंबिया में, इकार्डा है मोरक्को में, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं agriculture के जहाँ पर बायोटेक्नोलॉजिस्ट को लगाया जाता है एज ए रिसर्च साइंटिस्ट, और बाद में प्रमोशन होते होते बड़े अच्छी पोजीशन पर आप लोग पहुँच जाते हैं। बायोटेक्नोलॉजिस्ट को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार भी पूरी तरह प्रयासरत है और भारत सरकार के कई डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे D S T, department of science and technology, D B T, department of biotechnology, INSA, Indian national science academy, C S I R, I C A R, सभी में बायोटेक्नोलॉजिस्ट के लिए ऐसी फेलोशिप्स हैं जिनसे आप पीएचडी के लिए विदेश जा सकते हैं। अगर आप पीएचडी इंडिया में कर चुके हैं, पोस्ट डॉक के लिए विदेश जा सकते हैं। इवन आप सर्विस ज्वाइन करने के बाद भी स्टडी लीव देकर सरकार विदेशों में भेजती है ताकि हम देश में एक अच्छे बायोटेक्नोलॉजी की रिसर्च कर सकें। तो दोस्तों, बहुत बढ़िया कैरियर है। अब हम एक लास्ट बताएं कि बायोटेक्नोलॉजिस्ट बनने के लिए करना कैसे पड़ेगा, एडमिशन कैसे लेंगे। एडमिशन के लिए आईसीएआर हर साल एक टेस्ट कराती है जिसका नाम है A I double E A, all India entrance exam in agriculture. ये एनटीए के माध्यम से होता है। तो जितने भी आईसीआर के इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ एजुकेशन होती है, उन सब में हंड्रेड परसेंट सीटें इस टेस्ट के माध्यम से भरी जाती हैं। इसमें आईसीआर के इंस्टीट्यूट्स हैं और आईसीआर सपोर्टेड डीम्ड universities हैं तीन, सब में इस टेस्ट के माध्यम से आप एडमिशन ले सकते हैं।
इसके अलावा जो स्टेट agriculture university हैं, उनमें 25 परसेंट सीटें इस ए I double E के माध्यम से भरी जाती हैं तो आप किसी दूसरे स्टेट की agriculture university में भी एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप अपने ही स्टेट में पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपके स्टेट में जो agriculture university है, उसका टेस्ट होता होगा, वो टेस्ट देकर भी आप वहाँ की agriculture university में एडमिशन ले लीजिए और बाद में अपना मास्टर्स और पीएचडी में बायोटेक्नोलॉजी को एज ए कैरियर चुन सकते हैं। तो इनमें एडमिशन का वही प्रोसेस होता है कि वहाँ टेस्ट होता है, टेस्ट में आपको लेना होगा। और लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपका ट्वेल्थ में पीसीबी, पीसीएम या agriculture होना चाहिए। तो दोस्तों, इसके अलावा Jobs की हम बात करते हैं तो जितने अगर आपने agriculture से अपना career शुरू किया है तो agriculture बेस्ड जितने भी career हैं, जैसे कि agriculture ऑफिसर है, असिस्टेंट agriculture ऑफिसर है, उन सब में भी आपकी एलिजिबिलिटी बनती है। तो दोस्तों, बहुत अच्छा career है, लेकिन मेहनत है। तो अगर आप मेहनत कर सकते हैं, बड़ा सोचते हैं, तो बायोटेक्नोलॉजी को अपने career के रूप में चुन सकते हैं। All the best.